गूड इमनीं, कैसे आप सब लोग, I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे, आप लोग ने मेरे चैनल पर बहुत सारे कार की रिव्यू वीडियो देखा है, पहली बार मेरे चैनल पर ट्रेवर ब्लोक डलेगा, जो भी ट्रेवर ब्लोक जो है, वो भी इंटरनेशनल ट्रेवर जो मैं दिल्ली से बैंको के ट्रेवल करने वाला हूँ इसमें आपको कैसे कैसे ट्रेवल किया जाएगा कैसे कैसे इमिग्रेशन है क्या है सब कुछ आपको मैं बताता रहूंगा साथ के साथ आज डेट है 29 29 रात के बारह बच गए आप हम लोग एरपोर्ट के लिए निकल रहे हैं यहां से हम लोग पांच जने जाएंगे जो रास्ते में मुझे कोसांबी में चार जने मुझे जोइन करेंग है आप हम लोग गाड़ी में बैढ़ गए और यह मेरा श्ताब अपाई जो मुझे कुसांबी तक छोटने जा रहा है महां से अम लोग केड़ ले से वो मुझे जो जॉइन करेंगे वो हमसे मुझे जॉइन करेंगे वहां रोग कैप लेका एरपोट जाएंगे तो बिल्कुल हम दीरा हुचुका है बाहर, रात के बाहर हुच चुका है। अपने सुसाइटी से भण निकल के अब यहां से हम टरन् लेकर अब हम जा रहे हैं को सा में हम जाएंगे रैडी सेंड ब्लू होटल उसी पे हमारे सारे फ्रेंड्स हमें जॉइन करेंगे सुबह पांच बज़ेंगे हमारी फ्लाइट है पांच बच के पच्चिस मिनट के जो हमें बैंकोक स्वरभुमी एरपोर्ट 11 बच के बीस मिनट भाई थिंग डॉप छोड़े सब्सक्राइगे बार एक बच जाएंगे हो तो वहां के टाइम के जाब से यहां पर अभी रात को दस बज़र दिन के सॉरी दस बज़रे होंगे सुबह के तो हमारा दिन के साड़े ग्यारत देर गंटे हमसे आगे है बैंक को सेवन मंडी वाले रूड पे आगए यह आप सीधा रास्ता यूपी गेट के लिए और इधर आप मुड़ जाएंगे तो आप अनंद विहार के लिए चले जाएंगे हम सीधा जा रहे हैं डेट इसन ब्लू के लिए जो यूपी गेट के पास ही है को सामभी में यह हमारे सारे साथी यह रमेश भाई जो सबसे लेट लफ्वीफ है सबसे ज्यादा लेट इडिक्वेस होता है और यह हमारे कमलेश भाई और यह गौरव भाई क्याले विया सबसे ज्यादा लेट आने वाले बंदें अब यह हम उबर के अंदर बैट गया है कैप के अंदर और एक दूसरी कैप हमारी वह आगे जा रही है और एक कैप यह है मैं और कमलेश भाई बैटे हुए हमारे यह हमारे ट्रैवर अंकल और यह हम को सामभी से हम निकल गए यह गर देराज यह हमें से तो निकल साथ के टाइम है पूरा दिली संसान किने चुनी गाड़िया जो हाँ पेर रखने को विजगनी मिलती है वहां रात में बेलकुल सुनसान बिलता है अंगल आप तो पूरी रात ड्राइब करते होगे अभी घर सवारी आज कल पहले की तरह मिल जाती है यह जो कृषिए से पैसा अच्छा कि एक अच्छा इस यह नहीं तुरी राध हो अगा-था लोगा अच्छा जब यह तो छो अच्छा इस यह हो अब यह हम एरो सेटी में आ गया है यह एरो सेटी अंडर पास के अंदर से निकल ले है लाइटिंग वाइटिंग और प्रिंट किया हुआ है बड़ा अच्छा डिजाइन वगरा किया हुआ है इस पे अब मतलब दिल्ली के अंदर किसी भी जगे चले जाओ पहले जैसे महल बिल्कु देखने को नहीं मिलता पहले क्या रॉनक होती थी रोड पेस टाइम लोग बाग होते थे लेकिन आप बिल्कुल खाली खाली दिल्ली एक दम यह पहल मॉन होटल एरो सिटी के अंदर यह सारे हो के रोखने के लिए अपर बहुत सारे होटल्स बने हुए है फुर अरश वैसे अंदर कि रुल पाली के यहां पे अलगी है हम टी फिरी आ गए जो इतना गरीन री अधा इतना आपको हो यहां कैसा कहीं पी नहीं लगता है हम इंडिया में कहीं प्यों एजाल लगता है बाहर इतनी ना मतलब रोड चोड़े चोड़े कि इंडरी अच्छा चमकता हुआ और यह हमारा सब आप लोगोगों को दिख रहा होगा सामने टर्मिनल टी-3 जाद करके इंडिया से दिल्ली से इंटरनेशनल टर्मिनल टी-3 से ही जाती है अब यह सामने एर्पोट की पार्किंग बनी हुई है एर्पोट के बहुत बड़ी पार्किंग है और यहां से सामने से यह एंटरी है अंदर जाने के लिए अभी हमारी जो दूसरी टेक्सी है वो भी पीछे रह गई है वह भी तक आई नहीं है को यहाँ से अलग वलाग कई गेट बने चेक जा एंडर जा कि करके अंदर जाएंगे फिर अंदर जाकर आपका चेकिंग काउंटर है उसके बाद जिसके फ्लाइट से आप जा रहे हो उनके काउंटर है और वहां से आपको अपना टिकट और करके फिर अंदर इम्मीग्रेशन के लिए जाना परेगा है पिछली बार जब हम दुबाई गहते हैं तो उस टाप मैंने ब्लॉक्स नहीं बनायते लेकिन वहां मैंन काउंटर पर जाना है यह हम देखेंगे सब्सक्राइब पर किया के आप यहां इस तरह को परस्तान करेंगे यहां करें पर आप पासपोर्ट स्सक्धाल कया है थे लांके राड़ स्कूंटर है इंटरनेशनल की लाइने आपको पासपर दिखाना होता है टिकर दिखाना होता है कब वापस आरे वो सब दिखाना पड़ता है इंमिग्रेशन के लिए दिल्ली ड्यूटी फ्री एलकॉल आओ तो आप यहां से पर्चेस कर लो सबसे ची जगह है आप यहां से बाहर भी ले जा सकते हो एलकॉल एक पासपर पर एक ही ले जा सकते है वैसे तो दो बोतल भी ले जा सकते है पर आप एक पासपर पर एक ही ले जाईए अब हम अपने गेट की तरफ बढ़ते हुए हमारा है 18 नमबर गेट इसमें यह ज्यादा दूर नहीं है ज्यादा चलना नहीं पड़ाज उपने गेट की तरफ बढ़ते हुए हमारा गेट है 18 और अब बोर्डिंग स्टार्ट हुआ नहीं है विट टाइम लगे को बोर्डिंग स्टार्ट होने में है यहां पर वेटिंग एरिया मने विए पैठने के लिए यहां अब टूंबर गेट पर आगए अब बोर्डिंग स्टार्ट हुई नहीं है अब हमने बोर्डिंग क्प्लेट करके अपने फ्लाइट की तरफ बढ़ते हुए अब हम अपने सीट पर आगे बैठ गया है सबसे आगे की सीट है अब सेकिंड रोग यह अब पीची की बात करें तो बहुत लंबी छोड़ फ्लाइट है और यहां पर इस प्रणवे अब हम अब हम पुराइट की अब हम पुराइट के लिए पुरे स्पीड के साथ रणवे की तरफ पुराइट के लिए जाते हुए यह अब रणवे से पुराइट बढ़ने बुद्धे अब अपने पुरे स्पीड के साथ आगे की तरफ बढ़ते हुए लाइन लगी रहती है रणवे पे एक के बाद एक के बाद एक लाइट के लिए अब बाद लोग के बिल्कुल ऊपर आख चुके है अब आप लोग देख रहे हुए नीचे पूरा बादल देख रहे है और सूरज भी अलका अलका मद्धम लाल लाल हो चुका है आसमा सूरज भी निकलने को तयार है और बादल को शीरते हुए फ्लाइट उपर की तरफ जा रही है अब नीचे बिल्कुल वी स्टंप कुछ नहीं देख रहा बिल्कुल अंधेरा काला काला बादल हो रखा है अब को यहाँ पे पुरी लेनेंगे तीक वाताओं यह फायनली है यह जब चनकर लगता है तो नब जो कि आप रन्वे पर उतार गए तरते है फ्लाइट की स्पीड इतरे इते है देरे देरे जो स्पीड होती है उसको उपर सही मेरेज करते है जब जो उतरते है तो बहुत दूर तो भागते भी जाती है के प्ले है कि रैंडिंग से कुछ टेम पहला है अब महसूस होगा है इसके दो तेहां पांच मिनट बहले है जब इसके वील्स ओपन होते है फुक्तम एक चिटका सा लगेगा महसूस होगा कि हाँ इसके वील्स ओपन होए है यह यहांगा सबस्तब बड़ा एरपोर्ट है स्वेर भूमी एरपोर्ट इस वान भूमी एरपोर्ट स्वारी प्ले मुझे वह दिए प्लेड यहांगे लेका है यहांगे लग रहा है यह लग रहा है प्लेड प्लेड वान भूमी एरपोर्ट वेंगोड में लेंग कर गए कैसा रहा कमलेज भाई एक्सपरियेंस इसके सीट्स कमट्वोर्ट बन नहीं है और ना मील्स है इसमें खाने को भी कुछ नहीं है इससे आप इसकी अगर पुलना एमरेट्स से करो तर कैसा रहाएगा सुपर से ऊपर है यह तो है यह आप सवर भूमी है पोर्ट देख रहे हैं जो आज का टेंपरेचर है 29 डिगरी यहां का भी यहां से अपने बैग अपना क्लेम कर लिया अपना बैग क्लेम करके अब आराम से यहां बैटे हुए है है वहां पे जो सामने है से यहां का साथ दिन के लिए 200 बहरत में मिल रहा है है कि ए इंगा है आ पहले है यह प्रुआ करा काया हूं आपर लिए हम लोग बस ज्चाए हैं अभी यह बस से हम लोग यहां से ओच वोटल के लिए जाएंगे हैं गोटल नेमिंस देखते कितना द यह आपि जैसे जैसे रात तती जाएगे कि सामुंख दाएगा यहाँ पे अलेज व्यू देखने कूं मिलता है पर ही इंडियन रेस्टूरेंस भी है मैंने भी पीछे एक टेहते माराथी उतुनादी। माराथी गुजराथी इंडियन रेस्टूरेंस यह होतल सब बगडा है बने ठीप होटल है, इस वह फाने ऑफियों हुआ है है तोहाई सरे और एक्षेंज के लाड़ा है, बने नेची पर सबस्क्ति जोड़ा है हो एल ही भालाईटी के खाने हैं, तम ईंडियान था ही मैसको तो सारे बैराइटी के खाने मिल जए देखके खाना या क्या क्या मिला के देदे कुछ पता नहीं हूंता हूँ अवर होटाल वियो इन फ्रॉंट इस फॉट्टी मंजिल 14 मंजिल का ही इमारत है इसका नाह में लॉंग वीच रिवर्स और यह इसका एंट्रेंस हमारा जो रूम है वो 40 फ्लोर पे ही है हां 40 फ्लोर पे ही है बहुत हाइट है इस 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 एंट्रेंस त्थिए अरे आए इस रिसेप्टिया इस रिसेप्टिया थिस रिसेप्टिया थिस आवर रूम तुम खुरना साच जावगे यह त्वी ए ड्रेसिंग तेवन और यह पोस्तूम अच्छे बडी है पुरने करें तो